चलते चलते यूं ही कोई मिल गया था।
हिंदी सिनेमा की वो अभिनेत्री जिसने अपनी खूबसूरती, अभिनय और डांस से बॉलीवुड में एक बड़ा मुकाम हासिल किया। एक्टर्स से लेकर डायरेक्टर्स और लाखों दर्शक उनके कायल थे।
इन्हीं लोगों ने ले ली ना दुपट्टा मेरा।
वो खूबसूरत अभिनेत्री जिसे अपने ज़माने की हॉटेस्ट पेड एक्ट्रेस कहा जाता था, उन्हें फिल्मों में लेने के लिए डायरेक्टर्स की लाइन लगती थी, जिसके लिए कहा गया कि
आपके पाँव देखे, बहुत हसीन हैं, इन्हें जमीन पर मत उतारिएगा, मैले हो जाएंगे।
वो अभिनेत्री जो सिनेमाई पर्दे पर अपने अभिनय का जादू बिखेरती तो देखने वालों की नज़रें उन पर ठहर जाती थी।
ठाड़े रहियो, ठाड़े रहियो, ठाड़े रहियो।
हाँ, वो मशहूर अभिनेत्री जिसे बॉलीवुड की ट्रेजेडी क्वीन, सिंड्रेला और चाइनीज डोल, फीमेल गुरुदत्त और अनमोल रत्न जैसे नामों से जाना जाता है और दुखांत फिल्मों की भूमिकाओं के लिए याद किया जाता है।
ये हमारे बाला खाने और कोठे हमारे मकबरे हैं।
हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड की सुपर डुपर हिट एक्ट्रेस मीना कुमारी की, जिनकी दीवानगी का आलम यह है कि आज भी लोग कहते हैं कि मीना कुमारी जैसा कोई नहीं। लेकिन रील लाइफ की इस अभिनेत्री को ऊपर वाले ने ऐसे-ऐसे खेल खिलाए कि कोई उनके ऊपर भी फिल्म बनाता तो वो सुपरहिट हो जाती।
अजीब दास्तां है ये।
इस ट्रेजेडी क्वीन की जिंदगी में भी इतनी ट्रेजेडीज थी कि आप भी जानेंगे तो रो ही पड़ेंगे। आखिर क्या हुआ होगा कि मीना कुमारी के पैदा होते ही उनके पिता ने उन्हें एक अनाथालय में छोड़ दिया था। आखिर क्यों उन्हें न तो पढ़ाई करने का मौका मिला और न ही कभी पिता का स्नेह मिल पाया और न ही पति का प्रेम। आखिर उनके बाएं हाथ के साथ ऐसा क्या हुआ था कि जिसके चलते वो अपनी फिल्मों में अक्सर उसे छुपा कर रखती थी। आखिर क्यों उन्हें डाकुओं ने अगवा कर लिया और बाद में किस वजह से छोड़ भी दिया था, और आखिर क्यों धर्मेंद्र ने मीना कुमारी को धोखा दिया और क्यों मीना ने मरने से पहले गुलज़ार को अपनी पर्सनल डायरी गिफ्ट कर दी थी। बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ, आप जुड़े रहिए हमारे साथ।
दिल जो न कह सका।
थका थका सा बदन, रूह बोझिल बोझिल, कहाँ पे हाथ से कुछ छूट गया याद नहीं। मीना कुमारी जितनी खूबसूरत थी, उनकी जिंदगी के ट्विस्ट उतने ही बदसूरत।
उनकी जिंदगी रोलर कोस्टर झूले की तरह उतार चढ़ाव से लबरेज थी, जहां रोमांच भी था और डर भी। खुशी इतनी कि उन्हें कामयाबी की बुलंदियों तक ले गया, तो वहीं दर्द तो इतना कि आखिरी सांस तक नसों में सुइयां चुभाता रहा।
सुन ले पुकार आई आज तेरे द्वार लेके।
मीना कुमारी को शायरों का बहुत शौक था, शायद इसीलिए वो अपने दिली जज्बात को उम्दा तरीके से कलमबद्ध कर पाई और उन्हें शायरी की शक्ल देते हुए लिखा कि जिंदगी क्या इसी को कहते हैं, जिस्म तन्हा है और जान तन्हा।
जिस्म तन्हा है और जान तन्हा।
जिसने गुलाबी रंग।
ये सच है कि लाखों दिलों पर राज करने वाली ये अभिनेत्री असल जिंदगी में भीड़ में एकदम तन्हा थी, यानी जिस्म भी तन्हा और जान भी तन्हा। वैसे तन्हाई तो उनके पैदा होने के साथ ही आ गई थी। कहा जाता है कि 1 अगस्त 1933 को मुंबई में जब वो पैदा हुई तो उनके पिता के पास अस्पताल का बिल भरने तक के पैसे नहीं थे। पिता एक बेटा चाहते थे, लेकिन ईश्वर ने उन्हें बेटी तोहफे में दे दी। गुर्बत में जिंदगी काट रहे पिता को ये महंगा तोहफा रास नहीं आया। वो तंग आकर मीना कुमारी को अनाथालय के बाहर रखाए थे, लेकिन औलाद से बिछड़कर उनका दिल पसीज गया। उधर माँ का भी रो रो कर बुरा हाल हो गया था, जिसके बाद मीना कुमारी के पिता उन्हें वापस ले आए। मीना के पिता अली बख्श भी पारसी रंगमंच के कलाकार थे और उनकी माँ थिएटर की मशहूर अदाकारा और नृत्यांगना थी। मीना स्कूल जाना चाहती थी, पढ़ना चाहती थी, लेकिन घर के हालात ने उन्हें इसकी इजाज़त नहीं दी।
अरे जन्म जली तेरे बाप की कमाई थी जो इस तरह लुटा दी।
उनके घर के आर्थिक हालात इतने खराब थे कि उन्हें 4 साल की उम्र में ही अभिनय की दुनिया का रुख करना पड़ा। उन्हें चाइल्ड आर्टिस्ट के रूप में काम मिलने लगा। उन्हें सभी चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर बेबी मीना पुकारते थे। जिस उम्र में बच्चे मस्ती करते और पढ़ाई करते हैं, उस उम्र में मासूम मीना फिल्मों में काम करके अपने परिवार का पेट पाल रही थी।
भैया जरा हमें दो पैसे की अंग्रेजी मिठाई ला दो।
वाह बिटिया, यहाँ नौकरी पे को बैठी?
फिल्मों में आने से पहले मीना कुमारी हिंदी के धार्मिक शोज में काम करती थी, जहां उन्हें हमेशा ही देवी का रोल प्ले करने के लिए मिलता था।
छह साल की उम्र में ही उन्होंने साल उन्नीस सौ उनतालीस में विजय भट्ट की फिल्म लेदर फेस में पहली बार काम किया। इस फिल्म में उन्होंने महजबी का किरदार निभाया। यह मीना कुमारी का असल नाम भी था। यहाँ से शुरू हुआ उनका फिल्मी सफ़र संघर्ष के रास्ते बलगाते हुए चल रहा था, जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था, क्योंकि इंडस्ट्री में ना तो उनका कोई गॉडफादर था और ना ही कोई रिलेटिव। अगर कुछ था तो घर चलाने के लिए फिल्मों में काम करने की मजबूरी और लाजवाब एक्टिंग।
खत लिखने वाले को कुछ लिखना विखना आता नहीं। बाबू जरा चश्मा देना।
समय कब एक जैसा रहता है। आखिरकार समय का पहिया घूमा और फिल्म बैजू बावरा से मीना कुमारी की किस्मत चमक उठी। यह फिल्म लोगों को इतनी पसंद आई थी कि सौ हफ्तों तक थिएटर में लगी रही।
तुम तो तैरना जानती हो गौरी, डूबना तो मेरा काम है।
डूबने वाला कभी कभी तैरने वाले को भी ले डूबता है।
इस फिल्म के बाद उन्हें एक के बाद एक बेहतरीन फिल्मों के ऑफर आने लगे। फिल्म बैजू बावरा के बाद मीना की लाइफ में कई हादसे हुए। एक बार की बात है जब मीना मुंबई और महाबलेश्वर के रास्ते से कहीं जा रही थी तो उनका एक्सीडेंट हो गया था। ये एक्सीडेंट इतना खतरनाक था कि इस एक्सीडेंट में मीना की बाएं हाथ की एक उंगली टूट गई थी। यही वजह थी कि मीना कुमारी फिल्मों में अपने बाएं हाथ को अक्सर दुपट्टे में छुपाए रखती थी ताकि दर्शकों को उनकी टूटी उंगली न दिखे। मीना कुमारी के बारे में एक बात कही जाती है, उन्हें सफ़ेद रंग बेहद पसंद था। तकरीबन सभी तरह के कार्यक्रम में सफ़ेद रंग के कपड़ों में ही वो नजर आती थी।
पड़ गए झूले सावन रुत आई रे।
इसके साथ ही उन्हें पार्टियां तो बिल्कुल पसंद नहीं थी, उन्हें वहां बोरियत महसूस होती थी। साल 1915 में फिल्म तमाशा के सेट पर मीना कुमारी की मुलाकात उस दौर के मशहूर फिल्मकार कमाल अमरोही से हुई थी। ये पहली नज़र वाला प्यार तो नहीं था, लेकिन कई मुलाकातों का सफ़र ज़रूर बन गया। मीना बचपन से ही प्यार को तरसती रही और वो सिर्फ काम ही करती रही। ऐसे में कमाल अमरोही के साथ लव स्टोरी शुरू होने के बाद मीना का दिल गुदगुदाया।
पिया ऐसो जिया में समाए गयो रे।
फिल्म अनारकली में मीना कुमारी को कमाल अमरोही के वजह से ही लिया गया था और इसकी खुशी में मीना अपने पिता और बहनों के साथ घूमने गई थी, जहां उनका एक्सीडेंट हो गया और कमाल अमरोही दिल्ली से पूना सिर्फ उन्हें देखने पहुंचे थे। और यहीं से शुरू हुई मीना और कमाल के कहानी की खूबसूरत सफ़र की शुरुआत। मीना कुमारी ने अपने पिता से छुपकर कमाल अमरोही से शादी की थी और इसके कारण पिता ने मीना कुमारी को घर से बाहर निकाल दिया था।
एक बार की बात है, जब मीना अपने पति कमाल अमरोही के साथ एमपी के शिवपुरी से कहीं जा रही थी, तब रास्ते में अचानक से उनकी कार का पेट्रोल खत्म हो गया। उस वक्त उन्हें डाकुओं ने घेर लिया था। तब मीना पहले तो उन्हें देखकर काफी घबरा गई, लेकिन जब डाकू ने मीना को देखा तो वह उन्हें एक टक देखता ही रह गया। वह डाकू मीना का फैन था और इस तरह अचानक से मीना को सामने देखकर हैरान रह गया। उन डाकुओं की टुकड़ी ने मीना और कमाल की खूब खातिरदारी की। जब सुबह हुई तो डाकुओं ने मीना के लिए पेट्रोल का इंतजाम भी किया। जब मीना और कमाल वहां से जाने लगे तब एक डाकू ने चाकू निकाल लिया। दरअसल वह डाकू चाकू की धार से अपने हाथ पर मीना का ऑटोग्राफ चाहता था। मीना और कमाल अमरोही की जिंदगी में कुछ समय तक सब कुछ ठीक रहा। मीना एक के बाद एक फिल्में करती रही और कमाल अमरोही से ज़्यादा फेमस हो गई। शायद ऐसे ही किसी दौर में मीना और कमाल के बीच दूरी आई। एक किस्सा ऐसा ही है जहां कमाल अमरोही ने गवर्नर साहब को टोक दिया था कि वो मीना कुमारी के पति नहीं हैं, बल्कि मीना कुमारी उनकी पत्नी है। इसी तरह का एक किस्सा और भी है। एक बार मीना कुमारी और कमाल अमरोही एक साथ बैठे हुए थे। जब मीना स्टेज पर गई तो अपना पर्स कुर्सी पर ही भूल गई और उसके बाद वो घर चली गई। बाद में अभिनेत्री निम्मी ने मीना कुमारी को उनका पर्स लाकर दिया। मीना कुमारी ने बाद में कमाल अमरोही से पूछा, क्या आपको मेरा पर्स नहीं दिखा? तब कमाल ने जवाब दिया, दिखा पर उठाया नहीं। आज मैं तुम्हारा पर्स उठाता, कल तुम्हारे जूते। इस जवाब से मीना सकते में रह गई थी और धीरे धीरे इस हसीन जोड़ी के टूटने की नौबत आ गई। मीना की हंसती खेलती जिंदगी में उदासी आने लगी थी। कहा तो यह भी जाता है, पति कमाल अमरोही के सचिव ने भी एक बार मीना पर हाथ उठा दिया था, जिसके बाद मीना ने कमाल का घर छोड़ दिया। उसके कुछ समय बाद कमाल ने मीना को तीन तलाक दे दिया। इस तरह मीना कुमारी पूरी तरह टूट चुकी थी।
हुआ मेरा घर अंधियारा, मुझे ओ दुनिया।
साल 1964 में फिल्म मैं भी एक लड़की हूँ में उनकी मुलाकात धर्मेंद्र से हुई। उस समय धर्मेंद्र पहले से शादीशुदा थे, लेकिन फिर भी मीना उनके प्यार में पड़ गई।
चंदा से होगा वो प्यारा, फूलों से होगा।
कहा तो यह भी जाता है कि धर्मेंद्र ने अपने करियर को जमाने के लिए मीना का इस्तेमाल किया।
बदली सी नजर आ रही हो।
बदली बदली सी कैसे? वैसी तो हूँ मैं।
नहीं।
धीरे धीरे धर्मेंद्र का करियर भी ऊंचाइयों को छूने लगा। अपनी शोहरत के बल पर मीना कुमारी ने धर्मेंद्र के करियर को ऊंचाइयों तक ले जाने की पूरी कोशिश की।
जहां खूबसूरती होती है वहां कैरेक्टर यानी कि चरित्र नहीं हो सकता।
यह भी कहा जाता है कि धर्मेंद्र की वजह से ही उनका कमाल अमरोही से तलाक हो गया।
धर्मेंद्र ने भी मीना से दूरियां बनानी शुरू कर दी।
क्यों नहीं पढ़ा? क्यों नहीं पढ़ा? मेरी चिट्ठी देने लिए कोई कीमत नहीं रखती। बोल क्यों नहीं पढ़ा?
वहीं दूसरी तरफ मीना से अलग होने के बाद कमाल अमरोही मीना के बगैर रह नहीं पाए और उन्होंने दोबारा मीना को अपना बनाने की ठान ली। इस बीच परेशानी ये आ रही थी कि उनको दोबारा उनसे शादी करनी थी, जिसके लिए उन्हें हलाला करना पड़ा था, जिसमें कमाल से दोबारा शादी करने के लिए मीना को सबसे पहले किसी दूसरे आदमी से शादी करनी ज़रूरी थी। बताया जाता है कि तब कमाल अमरोही ने मशहूर एक्ट्रेस जीनत अमान के पिता अमान अल्लाह खान से मीना की शादी करा दी थी। इस तरह की शादी को हलाला कहा जाता है। इतना ही नहीं, बताया ये भी जाता है कि हलाला के बाद मीना कुमारी की जिंदगी पर बहुत बुरा असर हुआ, जिसके चलते उन्होंने शराब तक पीना शुरू कर दिया था। फिल्म साहब बीवी और गुलाम, इस फिल्म में मीना कुमारी की शराब में खुद को डुबा देने की अदाकारी आज भी रोंगटे खड़े कर देती है। लेकिन रील लाइफ से निकलकर यह हादसा कब रियल लाइफ का हिस्सा बन गया, शायद ये खुद मीना भी नहीं जानती थी।
इसमें शर्म की कौन सी बात है रे?
कमाल अमरोही से देर रात तक फोन पर बातें करने वाली मीना शराब की बोतलों में ऐसे गुम हुई कि आखिर में उन्हें अपनी जान तक गंवानी पड़ी। मीना कुमारी ने पहली बार शराब कब पी, इसका तो पता नहीं चल पाया, लेकिन वरिष्ठ पत्रकार विनोद मेहता ने अपनी किताब meena kumari the classical biography में लिखा है कि मीना कुमारी के उनके डॉक्टर सईद टिमरजा ने नींद की गोलियों की जगह रोज एक पेग ब्रांडी लेने का सजेशन दिया था, लेकिन ये एक पेग कब ढेर सारे पेग में बदल गया और यह कब मीना कुमारी की आदत बन गया, किसी को नहीं पता। मीना कुमारी शराब की इस कदर आदी हो चुकी थी कि उन्हें लीवर सोराइसिस डायग्नोस हुआ। वो पूरी तरह से खराब हो चुका था, जिसके बाद उन्हें जून 1968 में इलाज के लिए लंदन जाना पड़ा। यह उनके जीवन का आखिरी दौर था। उन्होंने फिल्म चांदनी चौक, आज़ाद बादाम, नया अंदाज, मेम साहब, एक ही रास्ता, पाकीज़ा जैसी न जाने कितने ही सुपरहिट फिल्में दी। उनके कदमों में अवार्ड के ढेर लगने लग गए। मीना कुमारी बॉलीवुड की गिनी चुनी अभिनेत्रियों में से एक थी। उन्होंने कभी स्कूल में पढ़ाई नहीं की, फिर भी उन्हें हिंदी और उर्दू का गजब का ज्ञान था। शायरियों का बहुत शौक था। वो अपने दर्द को शायरी में पिरोया करती थी।
जिंदगी क्या इसी को कहते हैं।
मीना के इस रूप के बारे में किसी को पता नहीं था, लेकिन जिसे पता था वो मीना की इस काबिलियत का मुरीद था और उनका नाम था गुलज़ार। आखिरी दौर में मीना ने जाते जाते अपनी डायरी गुलज़ार के सुपुर्द कर दी थी। इस तरह मीना कुमारी अपने करियर में तो काफ़ी सफल रही, लेकिन अपनी निजी ज़िंदगी में वो हमेशा ही दुखी रही।
ये मेरी अपनी कहानी थी बीजगुप्त, शुरू में सुना दी कि अंत में तुम्हें मुझसे घिन।
तो आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और साथ ही यह भी बताइए कि उनकी कौन सी फिल्म और गीत आपको सबसे ज़्यादा पसंद है। मिलते हैं अगले एपिसोड में।
इन्हीं लोगों ने ले ली ना दुपट्टा मेरा।